हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे E C C versus P U C full stats plus info, यानी कि Empire CC versus Paris University Club के बीच जो ई सी एल टी टेन का ग्रुप डी का मैच नंबर वन खेला जाना है। मैच जो है छः मार्च को साढ़े तीन बजे ये जो है ये मैच स्टार्ट हो जाएगी शाम के। वेन्यू सेम है, आपको यहाँ पे बैटिंग फ्रेंडली विकेट देखने को मिल जाएगी। वन थर्टी प्लस का स्कोर आप यहाँ पे आसानी से बनते हुए देख सकते हैं। फोकस जो करना है प्ले स्टोर पर करना है, बाकी जो भी अपडेट या फाइनल टीम रहती है वो आपको टेलीग्राम में देखने को मिलेगी। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और टॉप के कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। अगर आप टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम से जुड़ जाएंगे। अब हम बात कर ले सबसे पहले एम्पायर सीसी की, तो ये टीम जो है फिनलैंड की टीम है। इनके तरफ से ओपन आ सकता है जॉर्डन ओब्राइन, जो कि थोड़ी सी पार्ट टाइम गेंदबाजी करते हैं, बट इस लेवल पे I think कि गेंदबाजी ना ही करे। आप ओपनिंग बल्लेबाज मान के चलेंगे इनको। और यहाँ पे आप देखेंगे उन्नीस मैचेस में जो है यूरोपियन टी टेन के अंदर जो है दो हाफ सेंचुरी पच्चीस के एवरेज से बनाए, एक मैच में एक ओवर की गेंदबाजी किए थे। Recent form domestic T twenty का है, चार मैचेस में एक सौ इक्यावन रन और पचहत्तर का एवरेज है, क्योंकि आप देखेंगे उन्नीस बत्तीस प्लस छब्बीस not out, not out बहुत सारे मैचेस में गए, दो मैचेस में थोड़ी सी गेंदबाजी भी किए थे। डोमेस्टिक टी ट्वेंटी का भी आप रिसेंट फॉर्म देख लेंगे, ज़्यादा आप देखना चाहे तो आप डोमेस्टिक टी ट्वेंटी का देखेंगे, यहाँ पे बहुत सारे मैचेस खेले हैं दो हज़ार तेईस में, तो आप यहाँ के जो है देख सकते हैं। बाकी इनके साथ ओपन आ सकते हैं नाथन कॉलिंस, जिनका यूरोपियन नेटवर्क का रिकॉर्ड बहुत ख़राब है, चौबीस मैचेस में एक सौ तैंतालीस रन है, मात्र सात का एवरेज है। वही डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर रिसेंट फॉर्म लगभग ठीक ठाक है, चार हाफ सेंचुरी बना के आ रहे हैं तेईस मैच तेरह मैचेस में, तेरह मैचेस में चार हाफ सेंचुरी है, एवरेज यहाँ पे ठीक ठाक है, तो रिसेंट फॉर्म ठीक है। Arvind Mohan wicket keeping section में मिलेंगे, कम सिलेक्शन है, खिलाड़ी आपके लिए गेम चेंजर रहेंगे। ई सी सी इक्कीस और तेईस में खेल चुके हैं, चौदह मैचेस में दो सौ सोलह रन बनाए, सोलह के एवरेज से। रिसेंट फॉर्म अच्छा है, पैंतीस बहत्तर not out, सत्ताईस गेंदों में टी टेन के अंदर और छः रन। वो डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर आप देखेंगे बारह एक तीस, तो एवरेज खिलाड़ी है, बट आपके लिए गेम चेंजर पिक रहेंगे जी एल में। नंबर चार पे एक्सेप्टेड है वनराज पद्दल, जो कि अपने टी टेन करियर में दस मैचेस में दो सौ बत्तीस रन बनाए हैं यूरोपियन नेटवर्क पे, उनतीस के एवरेज से एक हाफ सेंचुरी है। रिसेंट फॉर्म में डोमेस्टिक टी ट्वेंटी टी टेन के अंदर ओपनिंग आया है, बट यहाँ पे ओपनिंग के चांस नहीं है। आपको जो है डोमेस्टिक टी ट्वेंटी में देखेंगे नंबर चार पे बल्लेबाजी कर रहे थे, तो यहाँ पे भी ये नंबर चार पाँच पे ही बल्लेबाजी करने चाहिए। नंबर पाँच पे एक्सेप्टेड है अमजद शेर, जो कि बत्तीस मैचेस में चार सौ चौबीस रन है टी टेन के अंदर यूरोपियन नेटवर्क में, पंद्रह के एवरेज से एक हाफ सेंचुरी प्लस तेईस विकेट है। Recent form domestic T twenty के अंदर देखेंगे तो दो विकेट चार रन दस रन। यहाँ पे गेंदबाजी ये कम किए हैं इसलिए क्योंकि यहाँ पे कुछ जूनियर प्लेयर को ज़्यादा मौका दिया जा रहा था, ये खुद को नहीं ला रहे थे, बट यहाँ पे ये दो ओवर की गेंदबाजी कंफर्म करेंगे। डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर पूरे पूरे गेंदबाजी किए, चार तीन दो विकेट लेके आए हैं, तो गेंदबाजी से अच्छा फॉर्म है बट बल्लेबाजी से उतना ज़्यादा कुछ है नहीं, थोड़ी सी गेंदबाजी आपको डेथ ओवर में भी प्रोवाइड करवा देंगे, न्यू बॉल और डेथ से बॉलिंग कर लेते हैं। हरिहरन डंडा पानी है और ओवरऑल यूरोपियन नेटवर्क पे तेरह तेरह मैचेस में उनतीस रन है, तीन विकेट है। रिसेंट फॉर्म डोमेस्टिक टी टेन के अंदर बाईस रन प्लस जीरो विकेट, तीन विकेट, एक विकेट है। बाकी देखेंगे डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर दो विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट। तो देखिए यहाँ पे गेंदबाजी ठीक ठाक किए हैं, बट मैं आपको बता दूं कि इस लेवल पे स्पिनर का ज़्यादा स्पिनर का ज़्यादा रोल रहता नहीं है, तो आप इस चीज़ को भी देख के चलेंगे कि वैसे ही क्वालिटी स्पिनर होंगे तब आप टीम में ट्राई करेंगे, नहीं तो हरिहरन I think यहाँ पे फ्लॉप भी जा सकते हैं, सिलेक्शन हाई है। बाकी पीटर गल्लागर है ऑफ स्पिनर, ये खिलाड़ी आपको टी टेन के अंदर दो ओवर की गेंदबाजी पूरे देते हैं। ये एक ऑफ स्पिनर हैं जो कि बाईस मैचेस में दो सौ पैंतालीस रन बनाए हैं, पंद्रह के एवरेज से एक हाफ सेंचुरी है और तैंतीस ओवर की गेंदबाजी उन्नीस विकेट है। रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो zero wicket, zero wicket, zero wicket, तो रिसेंट फॉर्म गेंदबाजी से ख़राब है। वैसे चौदह मैचेस में चौदह मैचेस में बॉलिंग किए हैं और सोलह विकेट निकाले जरूर है। जोनाथन स्कैमेंट्स हैं जो कि एक विकेट कीपर बल्लेबाज है, लोअर ऑर्डर या फिनिशिंग के रोल में दिख जाएंगे। ओवरऑल यूरोपियन टी टेन के अंदर बाईस मैचेस में चार सौ उन्नीस रन है, तेईस के एवरेज से एक हाफ सेंचुरी है। रिसेंट फॉर्म टी टेन के अंदर ओपनिंग किए थे बट यहाँ पे ओपनिंग के चांस नहीं है। यहाँ पे ये नंबर सात आठ पे आपको आते हुए दिख जाएंगे जो कि डोमेस्टिक टी ट्वेंटी में किए हैं। महेश तांबे बॉलिंग ऑलराउंडर है, गेंदबाजी से ज़्यादा बल्लेबाजी से बहुत ही कम, उतना कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। ओवरऑल यूरोपियन नेटवर्क पे सत्रह मैचेस में एक सौ सैंतीस रन बनाए हैं और चौदह विकेट निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म एक विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट है डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर। बाकी डेथ ओवर में गेंदबाजी किए हैं वहाँ पे और डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर जीरो विकेट, एक विकेट, आठ मैचेस में नौ विकेट है। डेथ ओवर में गेंदबाजी यहाँ पे भी कर रहे थे। राज मोहम्मद है, दो ओवर की गेंदबाजी आपको देनी चाहिए। पैंतीस मैचेस में अट्ठाईस विकेट इनके नाम है। रिसेंट फॉर्म दो wicket, zero wicket, zero wicket है टी टेन के अंदर। टी ट्वेंटी के अंदर दो विकेट, एक विकेट, दो विकेट है। मोहम्मद इमरान है, दो ओवर की गेंदबाजी करनी चाहिए। ओवरऑल यूरोपियन नेटवर्क पर छः मैचेस में आठ ओवर की गेंदबाजी, चार विकेट है। रिसेंट फॉर्म जीरो विकेट, एक विकेट टी टेन के अंदर है। डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर दो विकेट, जीरो विकेट, तीन विकेट है। बाकी बेंच में जो प्लेयर्स है, मटियस बशियर खेलते हुए तो ज़्यादा ध्यान देना नहीं है, मोहम्मद हसनत खेलते हुए तो ज़्यादा ध्यान देना नहीं है, राहुल अग्रवाल खेलते हुए तो ज़्यादा ध्यान देना है नहीं। तो ये तीनों प्लेयर्स बेंच पे हैं, बाकी इन तीनों में कोई खेलते हुए तो उतना कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। बात करेंगे इनके अगेंस्ट जो खेलेगी पेरिस यूनिवर्सिटी क्लब की टीम, इनके तरफ से उस्मान शाहिद आपको ओपनिंग करते हुए दिख सकता है, ज़रूरत पड़ने पे एक से दो ओवर की गेंदबाजी भी दे सकते हैं। रिसेंट टाइम में दो हज़ार तेईस में चौदह मैचेस में दो सौ साठ रन बनाए हैं, एक हाफ सेंचुरी भी है और दस ओवर की गेंदबाजी करके ग्यारह विकेट जरूर निकाले हैं। उस्मान शाहिद आपके लिए ओपनिंग करते हुए नज़र आ सकते हैं। दो हज़ार तेईस डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर रिसेंट फॉर्म भी आप देख सकते हैं, उनतीस रन दो विकेट, तैंतीस रन जीरो विकेट, इकसठ रन बत्तीस गेंदों में और इंटरनेशनली भी खेलते हैं। तो उस्मान शाहिद इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे।
बाकी वसीम भट्टी है इनके विकेट कीपर बल्लेबाज जो कि ओपनिंग आने चाहिए। डोमेस्टिक टी टेन के अंदर वन डाउन और टू डाउन आ रहे थे और यहाँ पे डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर ओपनिंग आ रहे थे। तो अब ये देखना रहेगा कि इनको वन डाउन या फिर ओपनिंग आते हैं। तो यहाँ पे ये टॉप ऑर्डर में ही करेंगे, नंबर चार तक में बल्लेबाजी ज़रूर देंगे। मुख्तार अली गुलामी है जो कि आपको वन डाउन बल्लेबाजी देने चाहिए। डोमेस्टिक टी टेन के अंदर ओपनिंग आ रहे थे, ओपनिंग आके इक्यावन पंद्रह गेंदों में सात रन not out, दस run not out. Total आठ मैचेस में एक सौ बयालीस रन है रिसेंट फॉर्म में और एक हाफ सेंचुरी भी है। दो हज़ार तेईस डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर उनतीस रन, तेरह रन और सोलह रन है। थोड़ी सी गेंदबाजी भी किए हैं, आप देखेंगे टी टेन और टी ट्वेंटी दोनों जगह पे। ओवरऑल यूरोपियन नेटवर्क पे सैंतालीस मैचेस में चार सौ तिरपन रन है, एक हाफ सेंचुरी है, तीस के एवरेज से, प्लस आठ ओवर की गेंदबाजी, दो विकेट है। विलियम सिंह इनके ऑलराउंडर प्लेयर्स है जो कि बॉलिंग सेक्शन में मिलेंगे। दो हज़ार तेईस और यूरोपियन नेटवर्क पे सात मैचेस में उनतीस रन है, नौ विकेट है। रिसेंट फॉर्म सात रन, बारह रन, सत्रह रन, तीन और एक विकेट भी है। चौदह मैचेस में एक सौ बाईस रन, तेरह विकेट। दो हज़ार तेईस डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के आप रिसेंट फॉर्म भी देख सकते हैं। तहसीनुल्लाह शफ़ी हैं जो कि एक रिकॉर्ड मुझे मिला है जो कि डिवीजन फोर से खेले हैं। रिकॉर्ड अच्छा है, एक ही मैच में नंबर चार पे आके अट्ठाईस रन प्लस दो विकेट। बट देखिए ये डिवीजन फोर का रिकॉर्ड है। जितना आप देखेंगे डिवीजन कम होगा उतना अच्छा लेवल का मैच है। और यहाँ पर डिवीजन फोर में जो है जूनियर लेवल के जूनियर लेवल के प्लेयर रहते हैं, इस कारण से यहाँ पर रिकॉर्ड तो अच्छा दिख जाएगा, बट यहाँ पे आके यह कुछ करने का मौका ही शायद ना मिले। एस एन सिकदर भी डिवीजन फोर के ही प्लेयर्स हैं। Domestic T twenty recent time में खेले हैं, पाँच मैचेस में पैंतालीस रन बनाए हैं, चार विकेट है। और 2023 डोमेस्टिक टी टेन के अंदर देखेंगे तो नंबर पाँच पे बल्लेबाजी भी की है, प्लस दो दो ओवर की गेंदबाजी भी डाल रहे थे। तो इस केस में यासिन सिकदर खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट बन जाएंगे। किस्मतुल्लाह सुराते इनका सिलेक्शन कम है। दो हज़ार तेईस डोमेस्टिक टी टेन के अंदर दस मैचेस में छप्पन रन है, छः विकेट है। दो हज़ार तेईस डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर चार मैचेस में तेरह ओवर की गेंदबाजी, तीन विकेट है। अब्दुल्ला अनवरी मिलेंगे, बारह मैचेस में टी टेन के निन्यानवे रन है डोमेस्टिक टी टेन के अंदर, ग्यारह विकेट भी है इनके नाम। बाकी डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर जीरो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, ये रिसेंट फॉर्म मान के चलेंगे। तो अब्दुल अनवरी ये सारे प्लेयर्स का जो है एक परसेंट से भी कम का सिलेक्शन I think कि होंगे, बाकी एक से दस परसेंट किस्मतुल्लाह का भी सिलेक्शन कम ही हो रहेगा। हरस शब्बीर दो हज़ार तेईस डोमेस्टिक टी टेन के अंदर तेरह मैचेस में सतासी रन है, एक हाफ सेंचुरी है, बहुत नीचे बल्लेबाजी करते हैं, एक ही मैच में दो ओवर की गेंदबाजी किए थे, दो विकेट निकाले थे। दो हज़ार तेईस domestic T ten T twenty के अंदर गेंदबाजी नहीं किए हैं, सिर्फ बल्लेबाजी पाँच मैचेस में दस रन, कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। मनीष कपूर दो हज़ार तेईस डोमेस्टिक टी टेन के अंदर तेरह मैचेस में सात विकेट है। दो हज़ार तेईस डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर आठ मैचेस में बासठ रन प्लस छः विकेट है। मोहम्मद बनारस है, left arm medium pace bowler जो कि दो ओवर की गेंदबाजी करनी चाहिए, सात मैचेस में तेरह ओवर की गेंदबाजी, चार विकेट है। दो हज़ार तेईस डोमेस्टिक टी टेन के अंदर, दो हज़ार तेईस डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर तीन मैचेस में सात ओवर की गेंदबाजी, तीन विकेट। बेंच में जो प्लेयर्स है जाफर इकबाल, देखिए ये भी वैसे देखेंगे तो ओपनिंग करते हुए नजर आए हैं, बट ओपनिंग करते हुए कुछ ज़्यादा कुछ कर नहीं पाए थे। हाँ, गेंदबाजी चार चार ओवर की कर रहे थे और तीन विकेट, दो विकेट, एक विकेट लिए है लास्ट मैच में, चार मैचेस में चार ओवर में इक्यावन रन पड़ गए थे।
बाकी चेतन चौहान है, राइट आर्म लेग स्पिनर, ये खिलाड़ी का भी फॉर्म ठीक ठाक रहा है। दो हज़ार तेईस डोमेस्टिक टी टेन के अंदर पाँच मैचेस में दस ओवर की गेंदबाजी ग्यारह विकेट। दो हज़ार तेईस डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर सात मैचेस में एक सौ बारह रन प्लस चार विकेट है। नदीम बेग है, दो हज़ार तेईस डोमेस्टिक टी टेन के अंदर तीन मैचेस में दो ओवर की गेंदबाजी दो विकेट है, इकोनॉमी ठीक रहती। बाकी हम चलेंगे अपनी डेमो टीम में, बाकी डिस्कस वहीं पे करेंगे। बात कर ले यहाँ पे विकेट कीपिंग सेक्शन की, तो देखिए डब्लू भट्टी आपको टॉप फोर में ज़रूर दिख जाना चाहिए। बाकी जो मेरे हिसाब से है ये ओपन आने चाहिए या फिर वन डाउन, ये तो जगह पे आने ही चाहिए, ओपन या वन डाउन, इस कारण से मैं इनको ले रहा हूँ। बाकी यहाँ पे देखिए Arvind Mohan one down accepted है, रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, ट्राइबल रहेंगे, जीएल में ट्राई कर सकते हैं। जोनाथन इंस्ट्रूमेंट्स नंबर छः सात के आसपास बल्लेबाजी करते हैं, इस कारण से मैं उन पर ध्यान नहीं दे रहा हूँ, मैं सीधा डब्लू भट्टी के साथ जा रहा हूँ। जे ओबरायन इनकी तरफ से ओपनिंग करेंगे, मुख्तार गुलामी इनके तरफ से वन डाउन आने चाहिए, वन डाउन से टू डाउन। इनके अलावा देखिए बी पड्डल है जिनका रिकॉर्ड ठीक ठाक है, आप लेना चाहते हैं नंबर चार पे बल्लेबाजी करने आ सकते हैं, आप इनको ट्राई कर सकते हैं। नाथन कॉलिंस जो कि ओपनिंग करेंगे, रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है, रिसेंट फॉर्म वैसे ठीक ठाक है, आप नाथन कॉलिंस को डायरेक्टली टीम में ले सकते हैं। बाकी नदीम बेग खेलते हैं तो ज़्यादा ध्यान नहीं देना। यहाँ पे जाफर इकबाल और सी चौहान, ये दोनों प्लेयर्स के बारे में मैं बता दूँ, दोनों जो है, है तो बॉलिंग ऑलराउंडर और बॉलिंग कर सकते हैं। दो में से कोई एक ही खेलेगा तो शायद खेलेगा, नहीं तो दोनों ही इकट्ठे ना खेले तो दो ओवर की गेंदबाजी करके जा सकते हैं इस लेवल पे। दोनों प्लेयर अच्छे हैं। सी चौहान, जय इकबाल तो ओपनिंग भी करते हुए नजर आए थे, सी चौहान तो मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी कर लेंगे अगर खेलते हैं तो। बाकी खेलने के कम चांस है, मैं अभी के लिए उनको नहीं लिया हूँ। मैं यहाँ पर जे ओब्राइन और एम गुलामी के साथ जा रहा हूँ। उस्मान शाहिद गेंदबा बॉल एक बैटिंग ऑलराउंडर है जो कि शायद बल्ले गेंदबाजी कर ले एक आधे ओवर, ज़्यादा गेंदबाजी करते नहीं है। अमजाद शेर है जो कि नंबर पाँच पे आने चाहिए, प्लस दो ओवर की गेंदबाजी देनी चाहिए। ए डंडा पानी नंबर पाँच छः पे आएंगे, प्लस दो ओवर की गेंदबाजी करेंगे, तो आप दोनों को लेके जा सकते हैं। अब मैं बता दूं टी सफ़ी जो है डिवीजन फोर के प्लेयर्स है, रिकॉर्ड एक मैच का है, अट्ठाईस रन प्लस चार ओवर की गेंदबाजी, एक विकेट है, खिलाड़ी ठीक ठाक है। एम तांबे पहले गेंदबाजी में इंपॉर्टेंट बन सकते हैं क्योंकि डेथ ओवर में गेंदबाजी करके जाते हैं। यहाँ पे बात कर ले बॉलिंग सेक्शन की, तो डब्लू सिंह तो एक ऑलराउंडर प्लेयर है जिनको आप सी बी सी कर सकते हैं। पी पल्लाघार जो कि एक ऑफ स्पिनर है, गेंदबाजी ठीक ठाक किए हैं। वाई सिकदर डिवीजन फोर के खिलाड़ी है, इनका भी रिकॉर्ड ऑलराउंडर टाइप का है, तो आप इनको भी ले सकते हैं। के सुराटे भी ऑलराउंडर टाइप के प्लेयर्स है, इनका भी सिलेक्शन कम है। आप देखेंगे दो ओवर की गेंदबाजी करके जो है हर एक टी टेन मैचेस में विकेट भी निकाले, प्लस नंबर छः सात पे बल्लेबाजी करने भी आ जा रहे थे। बाकी मोहम्मद इमरान है, दो ओवर की गेंदबाजी करके देखे जा सकते हैं। एम अबू हसनत खेलते हुए तो ज़्यादा ध्यान नहीं देना। मोहम्मद बनारस खेलते तो आपको एक से दो ओवर की गेंदबाजी करके दे सकते हैं। एम बेरेसर खेलते हुए तो ज़्यादा ध्यान देना नहीं है। एम कपूर एक आधी ओवर गेंदबाजी शायद कर ले, बट ज़्यादा आप इन लोगों से उम्मीद नहीं करेंगे। राज मोहम्मद दो ओवर की गेंदबाजी कन्फर्म है। ए अनवरी दो ओवर की गेंदबाजी कन्फर्म है। तो ये लगभग ये इनका कंफर्म ऑर्डर है, बाकी राज अग्रवाल के खेलने के कम चांस है। तो अभी के लिए मैं यहाँ पे क्या किया हूँ, यहाँ पे डब्लू सिंह, पी पल गल्लागर और मोहम्मद इमरान को मैं यहाँ पे लेके गया हूँ और यहाँ से एक प्लेयर्स के सुराते को लिया हूँ। बाकी यहाँ पे अभी के लिए मेरी टीम कुछ इस प्रकार से बनी है। मैं अपने टीम में देखेंगे, आप देख, आपको देखने का क्या मिलेगा कि मैंने इनके जो है डब्लू सिंह, के सुराटी, ए अनवरी, ये तीन छः ओवर यहाँ पे लगभग कंफर्म है। अब देखिए उस्मान शाहिद एक ओवर डाल सकते हैं, हो सकता है मुख्तार अली गुलामी एक आधे ओवर डाल ले, बट इनके कम चांस है। उस्मान शाहिद एक ओवर डाल लेते हैं सात। बाकी आपको तीन ओवर यहाँ पे एक दो प्लेयर्स खेलते हैं यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन से, जो कि स्पिनर है, आप उनको भी ले सकते हैं। बाकी यहाँ पे इनके तरफ से देखिए आपको ओपनिंग करते हुए उस्मान शाहिद दिख जाएंगे और बी डब्लू भट्टी, और या तो फिर आपको डब्लू सिंह भी दिख सकते हैं ओपनिंग करते हुए। बाकी इनके तरफ से जे ओबराइन ओपनिंग आएंगे और इनके तरफ से ओपनिंग में आने चाहिए जो प्लेयर्स बैटिंग सेक्शन में हैं जिनका सिलेक्शन कम है, एंड कॉलिंस, आप उनको ट्राई कर सकते हैं, आपके लिए गेम चेंजर पिक रहेगा। अमजद शेर दो ओवर, दो ओवर इमरान, दो ओवर पी पल्लागर और दो ओवर राज मोहम्मद। बाकी दो ओवर जो बचे हैं वो आपको एक से दो प्लेयर्स में बढ़ता हुआ दिख सकता है। तो अभी के लिए जो मेरी कैप्टनसी जा रही है डब्लू सिंह के साथ जा रही है। वॉइस कैप्टनसी के लिए मैं अमजद शेर, इवन की यहाँ पे मैं उस्मान शाहिद के साथ भी जा सकता हूँ, बट जो सेफ पिक है जो कि कंफर्म दो ओवर की गेंदबाजी करने चाहिए और ओपनिंग में ये तो आ रहे हैं, ये हमारे सी रहने वाले हैं, बीसी अमजद शेर है। बाकी आप चाहे तो उस्मान शाहिद को भी कर सकते हो, ओपनिंग आएंगे, बट इनका बॉलिंग का श्योर नहीं रहेगा। तो इनके तरफ से captaincy W Singh, vice captaincy A Sher को मैं दे के जा रहा हूँ अभी के लिए। बाकी जो भी चीज़ें हैं वो आपको टेलीग्राम में पता चलेगी। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और टॉप के कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। उम्मीद करता हूँ मैं आपको इस वीडियो के थ्रू कुछ हेल्प कर पाया हूँ और कुछ हेल्प हुई सबसे पहले वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.